हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 1 July 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। रिसेंटली हमने पढ़ा था इंडियन एयरफोर्स के बेस स्टेशन पर ड्रोन्स के द्वारा अटैक किया गया था। इसके अलावा मिलिट्री स्टेशन पर भी ट्राई किया गया कि ड्रोन्स के थ्रू अटैक किया जाए। उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर के एक डिस्ट्रिक्ट है राजौरी। राजौरी वही डिस्ट्रिक्ट है जो लाइन ऑफ कंट्रोल यानी पाकिस्तान से जो बॉर्डर शेयर करती है उससे बाउंड्री शेयर करती है। वहाँ पर जो है वो प्रतिबंध लगा दिया गया, बैन लगा दिया गया ड्रोन्स, फ्लाइंग टॉयज़ के ऊपर, और ये डिसीजन लिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे ये डिसीजन होगा section 144 of the CrPC, a ban is impose on storage, sale, possession, possession, use and transport of any drones और स्मॉल फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स करके टॉयज इन द डिस्ट्रिक्ट, यानी पर्टिकुलरली राजौरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर डिसीजन लिया गया है सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से। इसके बाद यहाँ पर एक और इन्फॉर्मेशन है, Supreme Court pulls up government on ex gratia करके, और यहाँ पर it gives NDA में यहाँ पर बात की जा रही नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को छः महीने का टाइम, सॉरी छः वीक का टाइम दिया गया है ताकि कोविड नाइन्टीन विक्टिम के जो कीन हैं उनको कंपनसेशन, कंपनसेशन किया जा सके। यानी जिन लोगों की डेथ हुई है कोविड नाइन्टीन की वजह से उन लोगों को सपोर्ट अप किया जा सके या उनको कंपनसेट किया जा सके। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जिसको चेयर करते हैं खुद प्राइम मिनिस्टर साहब, उनको एक तरीके से छः म-, छः वीक का टाइम दिया गया है कि आप डिसाइड करिए कि मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ रिलीफ जो है आप क्या प्रोवाइड कर सकते हैं under the disaster management act और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। यानी अभी तक आप वो ड्यूटी को परफॉर्म करने में सक्सेसफुल नहीं हुए, इसलिए आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसके अलावा रिसेंटली एक, अ, पीआईएल यानी पिटीशन फाइल करी गई थी एडवोकेट गौरव कुमार बंसल के द्वारा, और उन्होंने ये बोला था कि 4 लाख ईच, अ, फैमिलीज को जो है कोविड नाइन्टीन डिकीज के उनको कंपनसेट किया जाए। हालांकि उस पिटीशन को तो कैंसिल कर दिया, रिफ्यूज़ कर दिया उस पिटीशन को, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हमें ये, अ, बताइए कि छः महीने के अंदर आप क्या डिसीजन लेने वाले हैं, या छः महीने का टाइम दिया गया इस, इसके द्वारा या इस अथॉरिटी को कि आप गाइडलाइन सेट करिए, रूल्स बनाइए, और इसके अलावा स्टेट को पर्टिकुलर गाइडलाइंस या रूल्स बनाने को लेकर भी रोका नहीं जा सकता। मतलब इस गाइडलाइंस का ये इस जो टाइमिंग है या जो सुप्रीम कोर्ट का जो एक ऑर्डर है या डायरेक्शन है उसके अंदर स्टेट भी अपने रूल्स जो है बना सकते हैं, फ्रेम कर सकते हैं। इसके बाद थर्ड इन्फॉर्मेशन इस पेज पे है। अगर आप देखेंगे उत्तराखंड के अंदर जो सीएम इस टाइम है तीरथ सिंह रावत, वो पहले एमपी थे और उन्होंने रेजिग्नेशन देने के बाद फिर वो, अ, वहाँ के सीएम बने थे, लेकिन अभी तक भी वो स्टेट असेंबली के मेंबर नहीं हैं। हमने दो सिनेरियो देखे। पहला रिसेंटली ममता बनर्जी के केस में जब ममता बनर्जी खुद नंदीग्राम से इलेक्शन हार गई थी, उसके बाद वो वेस्ट बंगाल की सीएम बनी। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करें तो छः महीने के अंदर अंदर जो है आपको हाउस का मेंबर बनना पड़ेगा, अदरवाइज आपको रेजिग्नेशन देना पड़ेगा। यहाँ पर तीरथ सिंह रावत के सामने दो प्रॉब्लम। पहली प्रॉब्लम, क्योंकि वो हाउस के मेंबर नहीं है, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे और बाद में उत्तराखंड के सीएम बने हैं, राइट, यानी वो असेंबली, उत्तराखंड असेंबली के मेंबर नहीं है। दूसरा, कोविड नाइन्टीन की वजह से छः महीने के अंदर इलेक्शन जो है वो नहीं हो रहे, क्योंकि उनको अभी कुछ ही दिनों के अंदर मेंबर ऑफ द हाउस बनना पड़ेगा। हालांकि छः महीने के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने का प्रोविज़न है, लेकिन कुछ ऐसी सिनेरियो होती है जैसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से ये प्रोसेस थोड़ा डिले हुआ है। इसको लेकर लीगल एक तरीके से क्या इश्यूज हो सकते हैं, उन सब चीज़ों को लेकर वो दिल्ली गए और अपने पॉलिटिकल पार्टी की लीडरशिप से जो है बातचीत करेंगे इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में। दूसरी प्रॉब्लम ये होती है किसी पॉलिटिकल पार्टी के लिए, मान लेते हैं कि यहाँ पर उनके सिटिंग सीएम हैं और वो इलेक्शन एक तरीके से उनको रेजिग्नेशन देना पड़े। उत्तराखंड में प्रॉब्लम ये रही है कि वहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी या सीएम को चेंज कर पाना, करना कंटिन्यू, ये एक मेजर इश्यूज रहा है। उस कॉन्टेक्स्ट में आने वाले साल 2022 के अंदर इलेक्शन भी होने वाला, तो पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं, उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर डिसीजन लिया जाएगा। और क्या अगर ये इनका एक तरीके से छः महीने के अंदर मेंबर नहीं बनते, क्योंकि उसके बाद अगर मेंबर नहीं होंगे तो रेजिग्नेशन देना पड़ेगा, उस सिनेरियो में पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास क्या ऑप्शन होगा, वो सारी चीज़ें। इसके बाद यहाँ पर सीजीआई यानी chief justice of India N V Ramana, इनका एक, एक तरीके से स्पीच इन्होंने दिया था, एक सेंटर के अंदर ये गए तो इन्होंने एक वर्ड यूज़ किया, election no guarantee against tyranny, यानी एक तरीके से जो अत्याचार होता है इसका, उसका एक तरीके से कोई गारंटी नहीं देता कि इलेक्शन हुए, नई सरकार बनी और एक तरीके से कोई भी अत्याचार नहीं होंगे या एक तरीके से कंप्लीट जो है एक अलग सिनेरियो देखने को मिलेगा। लेकिन उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया कि अब तक सत्रह जनरल इलेक्शन हो चुके हैं, कई बार सरकारें बदली है और इसमें से 50% of number of general election के अंदर यानी एट टाइम सरकार जो चेंज हुई है, उनका कम्बिनेशन चेंज हुआ, इसका मतलब 50% बार जो है वो नम, इसमें चेंज हुआ है। इन सब के बीच में भारत के अंदर अभी भी inequalities, illiteracy, backwardness, poverty, ignorance और ये सारी चीज़ें होने के बावजूद भी भारत के लोगों ने एक तरीके से इंटेलिजेंट टास्क को कंप्लीट किया है। जब उन्होंने ह्यूज नंबर पर मास एक तरीके से वोटिंग होती है और एक तरीके से पॉलिटिकल पार्टीज को चेंज करना, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर हुई है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टी चेंज होने से सारी सिचुएशन जो है चेंज हो जाती है। उन सब चीज़ों को लेकर इन्होंने एक स्पीच दिया, एक अपना एक ओपिनियन बताया। दूसरा, यहाँ पर बात की जा रही है कि जुडिशरी को रिक्वायरमेंट है कंप्लीट फ्रीडम की, और कोई भी ऐसा डिसीजन डायरेक्टली और इनडायरेक्टली चाहे लेजिस्लेचर के द्वारा, एग्जीक्यूटिव के द्वारा और as the rule of law के द्वारा इलिज इलिजर एक तरीके से उसका कोई बेनिफिट नहीं है अगर इस तरह की चीज़ों को लेकर हो। और दो, इसके अलावा एक, एक तरीके से इनका ओपिनियन है, एक, एक इन्होंने एक सेंटर के अंदर स्पीच के अंदर कुछ अपना ओपिनियन रखा पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में। देखिए यहाँ पर दो चीज़ें ध्यान रखनी। पहला, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो स्पीच है वो एक सेंटर के अंदर होना अलग बात है और सुप्रीम कोर्ट का कोई जजमेंट, डायरेक्शन या एक तरीके से गाइडलाइंस वो होना डिफरेंट है। दोनों में डिफरेंट डिफरेंट जो है वो होगा। यहाँ ये अपना पर्सनल ओपिनियन भी दे सकते हैं, लेकिन वहाँ पर पर्सनल ओपिनियन नहीं होता, विद रूल्स एंड रेगुलेशन के बेसिस पर डिसीजन लिए जाते हैं। इसके बाद पेज नंबर तेरह, सॉरी तीन पर हंड्रेड एनिवर्सरी के बारे में डिस्कशन किया गया है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के बारे में। तो चाइना के में जो कम्युनिस्ट पार्टी उसने बताया कि सौ सालों में हमने किया क्या है और रिसेंटली कुछ चीज़ें जो हुई है उनके बारे में डिस्कशन किया गया। वैसे तो बहुत लंबा चौड़ा ये एक तरीके से पेपर है, लेकिन इसमें जो मेन मेन चीज़ें जो आपके साथ डिस्कशन करनी, पहला इकोनॉमी के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है कि चाइना की इकोनॉमी एक ऐस एकमात्र ऐसी इकोनॉमी दुनिया भर में 2020 में जिसने 2.3 परसेंट की पॉजिटिवली इंक्रीज़ किया है। यानी जहां पूरी दुनिया कोविड नाइन्टीन की वजह से कॉन्ट्रैक्शन फेस कर रही है, कमी फेस कर रही है, उसी कॉन्टेक्स्ट में चाइना की इकोनॉमी जो 2.3 परसेंट के साथ पॉजिटिवली ग्रोथ जो उसने हासिल करी। इसके अलावा reform and opening opening up के बारे में इन्होंने डिस्कशन किया और ख़ासकर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में इन्होंने डिस्कशन किया कि वो कंटिन्यू जो है वो कहीं ना कहीं डिस्कस कर रहा है। वर्ल्ड की टॉप 500 कंपनीज के अंदर चाइना की 133 चाइनीज़ कंपनी इंक्लूड है अकॉर्डिंग टू फॉर्च्यून मैगजीन। देखिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस एक ऐसी रिपोर्ट जो 2020 में इसके एनालिसिस मेथड को लेकर भी न्यूज़ में रही और वर्ल्ड bank बहुत सारी रिपोर्ट पब्लिश करता है जिनके बारे में सवाल हो सकता है। आप लोगों के लिए भी सवाल है कि वर्ल्ड bank कौन कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है, उनको नीचे कमेंट करना। एट टू टू ट्वेंटी टू के ऊपर जो है आपसे सवाल पूछा गया है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में कई सारे इंडिकेटर्स भी, पैरामीटर्स भी जिसके बेसिस पर ease of doing business analysis की जाती है। दूसरा, पावर्टी एलिवेशन को लेकर इन्होंने कहा कि फरवरी 25 2021 को प्रेसिडेंट जो है शी जिनपिंग ने अनाउंस किया था, कंप्लीट सक्सेस उनको हासिल हुई है फाइट अगेंस्ट पावर्टी। ये अपने आप में यूनिक है। इस तरह के डायरेक्ट या आप इस तरह की इंडिकेशन दे सकते हैं। सोसाइटी कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात करी। इनके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में कि इनका जो फाइव ईयर प्लान है और दूसरा ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के बारे में डिस्कशन किया और कैसे मिडिल इनकम इकोनॉमी में टॉप थर्टी के अंदर वो इंक्लूड हुई। इनके कुछ मिशंस के बारे में जैसे चांग ई फाइव करके है, इसके अलावा शेंजो ट्वेल्व है, इसके अलावा तियानवेन है, तियानहे है, यानी कई सारे मिशंस के बारे में और ख़ासकर इनका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को लेकर हो या एस्ट्रोनॉट्स को एक तरीके से भेजना हो स्पेस के अंदर और थर्ड जो है उनका मार्स मिशन हो। ये कई सारे मिशन जो है वो कंटिन्यू न्यूज़ में। मार्स मिशन में न केवल चाइना बल्कि यूएई और यूएसए के मिशन भी न्यूज़ में थे, तो हो सकता है आपसे सवाल इसके बारे में पूछा जाए। आप लोगों को इसी के साथ सेकंड क्वेश्चन अटैच करना है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है ये भी इतनी ही इंपॉर्टेंट है। इसको कौन रिलीज़ करता है, यानी कौन सा इंस्टीट्यूशन, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को रिलीज़ करता है, वो आप नीचे कमेंट करना। इसके बाद इन्होंने कई सारे टॉपिक्स पर बात करी। पहला इन्होंने जो ऑन पीस की एक तरीके से शांति स्था-, स्था-, स्थापित करने में चाइना का रोल क्या है, और ये जो वर्ड ऊपर इन्होंने लिखे हैवी हैवी की हम जो है पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ पूरी दुनिया में पीस एस्टेब्लिशमेंट करना चाहते हैं, कर, अ, करते हैं और कोशिश करते हैं। लेकिन पहली बात, चाइना का जितनी भी नेबरिंग कंट्री है, जितनी भी नेबरिंग कंट्री है, किसी के साथ भी ऐसा नहीं होगा जिसके साथ कहीं ना कहीं पॉलिटिकल उनका इश्यूज़ ना हो, बाउंड्री रिलेटेड इश्यूज़ ना हो। इनके अलावा यहाँ पर, अ, कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट फाइट करने में क्या रोल है, और क्लाइमेट चेंज जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्लाइमेट है, China has contributed to conclusion of the Paris agreement on climate change, और अनाउंस किया गया कि 2030 तक जो इसकी कार्बन एमिशन है उसको रिड्यूस करेगा, 2060 तक न्यूट्रलाइज करेगा, और जो है, अ, एक तरीके से अपना एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि चाइना उन कंट्रीज में से एक से जो ह्यूज एमिशन करता है कार्बन का और सी ओ टू का, इसलिए इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज़्यादा है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, अच्छा खासा आप बोल सकते हैं। हालांकि यहाँ पर आप कोने में देखेंगे एक एडवर्टाइजमेंट वर्ड यूज़ किया गया, ये एडवर्टाइजमेंट है, इनका एक अपना ओपिनियन है, लेकिन कुछ वर्ड जो है वो इंपॉर्टेंट है, और जब एम्बेसडर लिखते हैं तो इसमें डेटा जो है वो चाइना की तरफ से ऑफिशियली इसमें कन्वे किया होगा। एडिटोरियल पार्ट की बात करेंगे, एडिटोरियल पार्ट में बहुत सारे एडिटोरियल होते हैं एज यूजुअल, लेकिन कुछ एडिटोरियल जो है नए, यूनिक और एग्जाम पर्सपेक्टिव से डायरेक्टली, अ, रिलेटेड होते हैं। पहले अगर हम बात करेंगे स्मॉल डोज करके एक आर्टिकल, स्मॉल डोजेज करके एक आर्टिकल दिया गया है, इसमें डिस्कशन किया गया रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा या यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक पैकेज रिलीफ किया गया जिसको कोविड नाइन्टीन सेकेंड कोविड नाइन्टीन वेव जो है, आ, रिलीफ पैकेज की तरह कंसिडर किया जा सकता है। तो इसमें बोला गया कि इसके द्वारा बहुत सारी होप थी, उम्मीद थी, लेकिन शॉर्ट ऑफ एक्सपेक्टेशन यानी उम्मीद से थोड़ा कम आपको नज़र आएगा। इसके अंदर लगभग आप देखेंगे six point two nine, two nine lakh crore का एक तरीके से पैकेज अनाउंस किया गया। इसमें माइक्रो एंटरप्रेन्योर से लेकर टूरिस्ट एजेंट और टूरिस्ट एजेंट से लेकर आप देखेंगे क्रेडिट गारंटी, बहुत सारे सेक्टर्स के अंदर अनाउंसमेंट किया गया कि ये फंड जो स्पेंड किया जाएगा। इनके अलावा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना से लेकर फर्टिलाइजर सब्सिडी तक बहुत सारे एरियाज़ के अंदर जो है अनाउंसमेंट किया गया। लेकिन इसमें जो कंसर्न ये है कि अभी भी जो अनाउंसमेंट किया गया है इसमें खासकर टूरिज़्म को लेकर या ट्रैवल एजेंट्स को सपोर्ट करने के मामले में, ये अभी भी आप देखेंगे पूरी दुनिया के अंदर जो टूरिज़्म है वो बहुत ज़्यादा एक्टिवली नहीं है अभी भी, क्योंकि अभी भी फ़्लाइट्स बैन है, पेंडेमिक बिल्कुल ख़त्म नहीं हुआ है और टूरिज़्म का कितना मेजर रोल इकोनॉमी के अंदर, उसको लेकर आप जब हम वर्ल्ड अफेयर वाला सेक्शन में जाएंगे या वर्ल्ड न्यूज़ पढ़ेंगे उसके अंदर एक रिपोर्ट आज आई है, उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। इनके अलावा यहाँ पर बात की जा रही है कि पाइडेट्रिक हेल्थ केयर सेक्टर को लेकर हो या low interest loans for health project हो, ये एक इम्पॉर्टेंट है। इनके अलावा ज़रूरी क्या कि आने वाले टाइम में इस तरह की पेंडेमिक, इस तरह की वेव्स ना हो, उसको कंट्रोल करने के लिए फास्टर वैक्सीनेशन की रिक्वायरमेंट है। इनके अलावा फर्टिलाइज़र सब्सिडी या फूड ग्रेन जिसके बारे में ऑलरेडी अनाउंस किया गया है, उसके बारे में यहाँ पर फिर से मेंशन किया गया। हालांकि यहाँ पर जो मेन चीज़ें क्या है कि ठीक है कि ये इन्होंने कुछ मेजर अनाउंसमेंट किए, लेकिन हमें ये देखना पड़ेगा कि इन्फ्लेशन को कैसे कंट्रोल करना है और RBI को ग्रेटर सपोर्ट जो प्रोवाइड करनी पड़ेगी, growth and a little more money to in people's hand, यानी लोगों के पास पैसा होगा तभी वो खर्च करेंगे। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना पड़ेगा, फ्यूल प्राइसेस को कंट्रोल करना पड़ेगा और ताकि फिस्कल एक तरीके से रिस्ट्रेन को मेंटेन किया जा सके। और इसके अलावा हमें इस बात को भी ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में देखें तो इस टाइम इस तरह के डिसीजन लेने पड़ेंगे जो कि रिक्वायर है as per the rules and regulation और जैसे सिचुएशन उसके अकॉर्डिंग। इसके अलावा यहाँ पर डेजर्ट होम करके आर्टिकल दिया गया, ये क्रिकेट रिलेटेड एक आर्टिकल है, यानी आईसीसी 2020 वर्ल्ड कप के बारे में जो शिफ्ट किया गया India to the United Arab Emirates, यहाँ पर डिस्कशन किया गया है इसके बारे में। तो आईसीसी का कोई इवेंट्स होता है क्रिकेट के बारे में तो UPSC जनरली स्पोर्ट्स के बारे में क्वेश्चन नए के बराबर पूछती है, यानी 0.001% पॉसिबिलिटी होती है और ख़ासकर टेक्नोलॉजी रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं, जनरली क्वेश्चन नहीं होते, लेकिन फिर भी ये स्टोरी टाइप में दिया गया कि भारत से यूएई के अंदर शिफ्ट किया गया। चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी ने क्या रोल प्ले किया है, अगर आप चाइनीज़ यहाँ पर जो स्टडी कर रहे हैं कि चाइना रिलेटेड तो आप ज़रूर इसको पढ़िए, लेकिन UPSC के पर्सपेक्टिव से भारत और चाइना के बारे में बहुत ज़्यादा यहाँ पर नहीं मेंशन है। अगर आपसे आप इस तरह की आपके सिलेबस के अंदर पर्टिकुलर चाइना को लेकर कुछ टॉपिक दिए गए तो आप ये टॉपिक जो है पढ़ सकते हैं चाइना के बारे में थोड़ा सा। इसके अलावा an attempt to silence the film fraternity करके एक आर्टिकल दिया गया, ये आर्टिकल लिखा है कमाल हासन ने और ये आ, एक तरीके से पॉलिटिकल पार्टी के हेड भी है एक, और तमिलनाडु में ये एक्टिवली इन्वॉल्व है, एक, एक तरीके से मूवीज़ के अंदर भी इन्होंने काम किया। तो उन्होंने बोला an attempt to silence the film fraternity करके जो टाइटल दिया गया, इस आर्टिकल में ये बात कर रहे हैं सिनेमेटो सिनेमेटोग्राफ अमेंडमेंट बिल 2021 को लेकर, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग कास्टिंग ने लोगों से ओपिनियन पूछा है और पार्लियामेंट में जो प्रेजेंट किया जाएगा। इसके अंदर इन्होंने सिर्फ एक बात बोली, उसी के अंदर हम बात करेंगे कि जो ड्राफ्ट सिनेमेटोग्राफ बिल है इसमें एक सेक्शन है sub section one of section six of the cinematograph act, यानी इसके अंदर जो छः सेक्शन होंगे उसमें से सब सेक्शन एक जो है छः नंबर सेक्शन का, उस सेक्शन में ये मेंशन किया गया कि डायरेक्ट री एग्जामिनेशन किया जा सकता है, यानी जिन फिल्मों को ऑलरेडी सर्टिफाइड किया गया है central board of film certification के द्वारा, उनको फिर से री एग्जामिनेशन करना, क्या एक तरीके से सर्टिफाई करना, ये और ज़्यादा खतरनाक लगता है ऑलरेडी सर्टिफाइड फिल्म, यानी जो फिल्म ऑलरेडी सर्टिफाई कर चुकी है और जिनको central board of film certification जो है वो सर्टिफाइड करता है, उस कॉन्टेक्स्ट में उसको री एग्जामिनेशन करना, क्या ये कहीं ना कहीं पावर को कंट्रोल करना या एक तरीके से इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में जो है कहीं ना कहीं क्या सेंट्रल गवर्नमेंट ये चाहती है कि इसमें एक तरीके से इन्वॉल्वमेंट हो या एक तरीके से उनकी प्रेजेंस, या आप देखेंगे इस तरह के सर्टिफिकेशन के अंदर जो है वो चैलेंजिंग हो। इसके अलावा अगर इससे पहले हमने देखा 2021 के अंदर ही फिल्म सर्टिफिकेशन अपीलेट ट्राइब्यूनल को जो है अबॉलिश किया गया और अब फिल्म मेकर्स के पास एक ही ऑप्शन बचेगा कि वो हाई कोर्ट में अप्रोच करें अगर वो एग्री नहीं है। अगर हाई कोर्ट में अप्रोच करते हैं तो प्रॉब्लम ये आती है कि पूरा टाइम कंज्यूमिंग और एक्सपेंसिव जो होगा और ये most of the film makers के लिए सूटेबल नहीं होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर जो डिसीजन है, यहाँ पर इन्होंने ओपिनियन दिया कि ये बिल जो है वो कहीं ना कहीं, ये बिल अभी ड्राफ्ट बिल है। पहली बात तो ये अभी पार्लियामेंट के अंदर जो है टेबल नहीं किया गया। दूसरा जो है ये बिल अभी पार्लियामेंट के अंदर डिस्कशन भी नहीं किया गया। 2 जुलाई तक लोगों को अपना, लोगों से ओपिनियन मांगा गया कि आप इस पर्टिकुलर ओपिनियन पर क्या सोचते हैं। दूसरा, कई बार हमने देखा है कि जो ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो व्यक्ति होते हैं, मैं यहाँ पर कमल हसन की पर्टिकुलर बात नहीं कर रहा हूँ, तो जैसे बीजेपी की सरकार है, कांग्रेस का कोई लीडर लिख रहा है, तो आपको देखने को मिलेगा वन साइडेड से एक डायरेक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर इनका ओपिनियन जो है वो इम्पोर्टेंट है, लेकिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा जब भी कोई पॉलिटिकल लीडर इस तरह का ओपिनियन देता है तो उसमें एक हल्की सी थ्योरेटिकल या ओपिनियन जो है वो झुकाव होता है। अगर वो सरकार की मतलब पॉलिटिकल पार्टीज़ में अलायंस है तो थोड़ा सरकार की तरफ झुकाव होगा, और अगर अपोजिशन में है तो सरकार के अगेंस्ट जो होगा। तो आपको अगर यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि इस इस अमेंडमेंट बिल को एनालिसिस करिए, पहली बात अमेंडमेंट बिल को लेकर बिल से जब तक एक्ट नहीं पूछा बन जाता तब तक क्वेश्चंस की इम्प्लीमेंटेशन होने की या क्वेश्चन पूछे जाने की पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है। लेकिन अगर सवाल पूछा भी जाएगा तब भी आपको दोनों पक्ष आपको डिपेंड करेगा क्वेश्चन किस टाइप का है। अगर आप एनालिसिस टाइप में क्वेश्चन है तब दोनों चीज़ों को दिखाने, ये चीज़ें और ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं। इनके अलावा अगर क्रिटिकल एनालिसिस तो इसमें विरोध क्यों हो रहा वो आपको इशू दिखाने, और डिस्कस करना तो सिर्फ आपको बिल्स के बारे में बताना। तो आपको एज़ पर द रिक्वायरमेंट जो डिसीजन लेना है कि आपसे पूछा क्या गया है।
इसके बाद पेज नंबर सेवन पे इंटरव्यू दिया गया मोंटेक सिंह आहलूवालिया का, और ये जो थे डिप्टी चेयरमैन थे प्लानिंग कमीशन के, और रिसेंटली जो है ये है centre for social and economic progress के फेलो है। इन्होंने कई सारे टॉपिक्स पर डिस्कशन किया गया कि 1991 के जो एलपीजी यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की जो पॉलिसीज़ थी उससे अब तक क्या चीज़ें चेंज हुई, तो इन्होंने बहुत सारे टॉपिक्स पर डिस्कशन किया है। ये इंटरव्यू मैं पर्सनली चाहता हूँ कि आप पढ़ें, इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेगी। इन्होंने बहुत सारे टॉपिक्स पर जो है वो डिस्कशन किया। पहली बात तो जीडीपी ग्रोथ रेट्स को लेकर डिस्कशन किया कि कितनी चीज़ें चेंज हुई है 1992 से लेकर 2020 तक। इनके अलावा यहाँ पर इन्होंने न केवल जीडीपी ग्रोथ रेट के बारे में बल्कि कई सारे ऐसे टॉपिक जिसमें अगर आप देखेंगे रिजर्व लिस्ट के बारे में बात करी या इन्वेस्टमेंट को लेकर डिस्कशन किया गया, या आप देखेंगे इसमें कि बहुत सारे सेक्टर्स को अभी भी जिसमें एक्सपोर्ट पोटेंशियल उनको एक तरीके रिजर्व किया गया है, स्मॉल स्केल प्रोडक्शन को लेकर, इनके अलावा टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र से लेकर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तक कई सारे टॉपिक्स को इन्होंने डिस्कशन किया। इसके बाद यहाँ पर अगर कुछ सब टॉपिक्स के बारे में आप देखेंगे तो इसमें कई सारे ऐसे टॉपिक जो एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है, कैसे इकोनॉमी को एनालिसिस किया गया खासकर इंपोर्ट और एफडीआई को कॉन्टेक्स्ट में। और लास्ट में अगर आप देखेंगे इन्होंने डिस्कशन किया कि रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप जिससे भारत ने पुल आउट कर लिया था, क्यों भारत ने पुल आउट किया और क्या ये ज़रूरत थी, तो उन सब चीज़ों को लेकर अपना एक ओपिनियन इन्होंने बताया। रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप जो है वो न्यूज़ में रहा था क्योंकि भारत ने उसको ज्वाइन करने से मना कर दिया था। इसके अंदर फिलहाल जो है पंद्रह कंट्रीज़ होगी, पहले अगर इंडिया होता तो सोलह कंट्रीज़ होती, जिसमें टेन आसियान की कंट्रीज़ है और पाँच जो है New Zealand, Australia, Japan, South Korea और चाइना, ये पंद्रह टोटल कंट्रीज़ होंगी। और इसको लेकर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से लेकर बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस को लेकर इन्होंने डिस्कशन किया। तो ये इंटरव्यू मैं पर्सनली चाहता हूँ कि आप लोग एक बार ज़रूर पढ़ें, रिवाइज़ करें। और लास्ट में इन्होंने एम्प्लॉयमेंट को लेकर बताया गया कि ये मैटर ऑफ कंसर्न है और जब इकोनॉमी के अंदर कॉन्ट्रैक्शन है उस कॉन्टेक्स्ट में एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट होगा, ये एक प्रॉब्लम होने वाली है। और दूसरा जीडीपी में कॉन्ट्रैक्शन और आने वाले टाइम में भी जीडीपी एकदम से बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ेगी, उसको लेकर एक टाइम लगेगा। उस कॉन्टेक्स्ट में एम्प्लॉयमेंट को कैसे जो है टारगेट में रखेंगे, ये कुछ कंसर्न है, इनके बारे में इन्होंने डिस्कशन किया। इसके बाद पेज नंबर एट पे अगर आप देखेंगे तो लास्ट में एक इन्फॉर्मेशन है और ये इन्फॉर्मेशन रिसेंटली हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो है वो इंडिया ग्लोबल फोरम 2021 के अंदर पार्टिसिपेट वो कर रहे थे, तब उन्होंने डिस्कशन किया कि जो बिग टेक फर्म्स है उनको अकाउंटेबल होना चाहिए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और गवर्नमेंट के बीच में जो टसल है उस कॉन्टेक्स्ट में एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब के स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट। इन्होंने बोला कि पहली बात हर कंट्री का एक अपना नेशनल लॉज होते हैं और हर चाहे वो एक डिबेट चल रहा है कि बिग टेक जो है या इस तरह की जो कंपनीज है जिसमें सोशल मीडिया की जो मेजर कंपनीज है उनके ऊपर क्या बिल्कुल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होनी चाहिए, यानी अगर वो मेजर रोल प्ले करती है या एक तरीके से उनका पूरी दुनिया के अंदर डायरेक्शन और चेंज करती है, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या ये कंपनी जो है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है और क्या इनकी अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी। अगर वहाँ उनको एक तरीके से एक मेजर प्लेटफॉर्म मिलता है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए और उनको जो किसी भी कंट्री हो उसके रूल्स एंड रेगुलेशन को जो है फॉलो करना चाहिए। तो इसको लेकर government of India versus Twitter हो या ट्विटर से लेकर दूसरी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो, उनके बीच में जो इश्यूज़ है उन सब के बारे में यहाँ पर एक ही वर्ड यूज़ किया गया, अकाउंटेबल, यानी अकाउंटेबल आपको होना पड़ेगा, जो रूल्स कंट्री के हैं आपको फॉलो करने पड़ेंगे। इसके बाद यहाँ पर टाइटल दिया गया India flags green pass issue करके एक टाइटल दिया गया है, यानी यूरोपियन यूनियन कंट्रीज ये चाहती है ग्रीन पास इश्यू किया जाए। ग्रीन पास का मतलब यहाँ पर क्या है कि जिन लोगों को वैक्सीनेट हो चुके हैं, या आप देखेंगे वैक्सीन पासपोर्ट की तरह आप इसको एक वर्ड यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर ये क्यों न्यूज़ में है और क्या है इसका मतलब बेसिकली, तो इसमें डिस्कशन किया गया कि ग्रीन पास जो वर्ड यूज़ किया गया, ग्रीन पास के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है कि यूरोपियन यूनियन कुछ कंट्री चाहते हैं डिजिटल कोविड सर्टिफिकेट हो, और इसमें भारत के सामने प्रॉब्लम क्या है कि ये जो एजेंसी है यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी के अकॉर्डिंग जिन वैक्सीन को अप्रूवल दिया गया है उनमें यूरोपियन मेड एस्ट्राजेनेका है, यानी भारत द्वारा भारत में जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा कोविशील्ड बनाई गई वो इसमें अप्रूवल नहीं है, और कोवैक्सीन जो है बाय भारत बायोटेक ये दोनों अप्रूवल नहीं है। उस कॉन्टेक्स्ट में होगा क्या कि अगर भारत की दोनों वैक्सीन जिसमें भारत की पॉपुलेशन को वैक्सीनेट किया जा रहा है वो दोनों ही इंक्लूड नहीं होगी, तब डेफिनेटली जो लोग यूरोपियन यूनियन कंट्रीज में जाना चाहते हैं भारत की तरफ से उनको प्रॉब्लम होने वाली। इसी को लेकर कुछ कंसर्न है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, और भारत सरकार ने अपना एक प्रोटेस्ट भी जो इसमें दर्ज करवाया कि इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये हर्ट करती है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे यूरोपियन यूनियन जो है वो भूटान को हेल्प कर सकता है वैक्सीनेशन के मामले में, और भूटान के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने रिसेंटली बोला था कि भूटान के अंदर सेकेंड डोज के लिए वैक्सीन नहीं है, अवेलेबल नहीं है, और उस कॉन्टेक्स्ट में यूरोपियन यूनियन जो है उनको सपोर्ट कर सकता है, क्योंकि सेकेंड जो डोज है उसका जो टाइम पीरियड है या उसके बीच में जो गैप है वो 15 जुलाई तक उनको इनोकुलेशन करना, वैक्सीनेशन कंप्लीट करना है। उस कॉन्टेक्ट में भूटान को पहले भारत ने प्रॉमिस किया था कि हेल्प करेंगे, लेकिन जैसे ही कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव आई हमने डिसीजन लिया कि एक्सपोर्ट को बैन किया जाएगा क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा थी। उस कॉन्टेक्स्ट में भारत ने बोला था कि दूसरी कंट्रीज से मिलकर जो है भूटान की मदद की जाएगी। तो यूरोपियन यूनियन जो है 27 कंट्रीज़ का एक ग्रुप जो मदद करेगा भूटान की एस्ट्राजेनेका वैक्सीन को एक्सेस करने में और कोल्ड चेन रिक्वायरमेंट को मेंटेन करने को लेकर, एयर ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन को लेकर और इमीडिएट बेसिस पर डोजेज जो है ट्रांसफ़र करी जाए, इस बात का इंश्योर करेगा।
इसके बाद पेज नंबर टेन पे cabinet clears viability gap funds for Bharat Net, यानी भारत नेट प्रोजेक्ट जो है उसके लिए वाइबिलिटी गैप फंडिंग, यानी अगर रिक्वायरमेंट होती किसी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में उनमें जो इश्यूज आते हैं उनको सॉर्ट आउट करने को लेकर अगर फंड की रिक्वायरमेंट है तो उसको लेकर लगभग उन्नीस हज़ार इकतालीस यानी nineteen thousand forty one crore रुपये जो है वो सपोर्ट किया जाएगा। इसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू सोलह स्टेट्स में जो इम्प्लीमेंट किया जाएगा। भारत नेट प्रोजेक्ट क्या है इसके बारे में भी थोड़ा पढ़ेंगे। देखिए, भारत नेट प्रोजेक्ट बेसिकली ग्रामीण क्षेत्र में ग्राम पंचायत को इंटरनेट की एक्सेस बढ़ाने को लेकर या ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू इंटरनेट एक्सेस हो, इस बात को इंश्योर करता है। इसमें सोलह स्टेट के बारे में मेंशन किया गया है, यानी फेज्ड मैनर में होगा, अलग अलग स्टेट्स में जो है वो एक्सटेंड किया जाएगा। केरला, कर्नाटका, राजस्थान, हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, ये सारे स्टेट जो है वो इंक्लूड होंगे। यहाँ पर बात की जा रही है कि ये प्रोजेक्ट जो है twenty nine thousand four thirty crore के साथ एक्सपेंशन के साथ जो है शुरू किया जाएगा और इसमें बेसिकली ग्राम पंचायतों को तीन लाख इकसठ हज़ार three point six one lakh crore village जो है उसमें इंक्लूड किए जाएंगे। और नेट को एक्सपेंड करने का बेनिफिट ये होगा कि इसके थ्रू जो सर्विसेज है, इसमें ई सर्विसेज है, ऑनलाइन एजुकेशन है, टेलीमेडिसिन है, स्किल डेवलपमेंट है, इनको बढ़ाया जा सकेगा और ये डिजिटल डिवाइड को डेफिनेटली कम करने का काम करेगा। ये इसलिए इम्पोर्टेंट ये प्रोजेक्ट है। इसके बाद पेज नंबर तेरह, पेज नंबर तेरह पे एक इन्फॉर्मेशन है बिजनेस सेक्शन में कि फिस्कल डेफिसिट जो है वो एक तरीके से अभी भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव के बाद भी। यानी भारत में फिस्कल डेफिसिट राजकोषीय घाटा जो है लगभग 8.2% की है और ये विद इन बजट लाइन यानी जो बजट 2021-22 में टारगेट किया गया उसी के अकॉर्डिंग ये डेटा लगता है। और इसमें हालांकि दिक्कत ये कि एक तरीके से जो गवर्नमेंट स्पेंडिंग है या कैपिटल स्पेंडिंग है उसमें कमी देखने को मिली है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे टोटल जो है 1.2 लाख करोड़ का जो फिस्कल डेफिसिट देखने को मिलता है पिछले साल के कंपेयर में लगभग 30% ये जो है कम आपको नज़र आएगा इन दो मंथ्स के मामले में, अप्रैल और मई के कॉन्टेक्स्ट में। रीज़न I think ये हो सकता है क्योंकि पिछली बार जो कंप्लीट लॉकडाउन था, नेशन वाइड लॉकडाउन था, इस बार रीजनल लोकल लॉकडाउन देखने को मिला। यानी कुछ ना कुछ बेसिस पर इकोनॉमी या जो हमारी कंट्री का एक तरीके से एक्टिविटीज़ है वो चलती रही, ये एक इम्पैक्ट हो सकता है। देखिए फिस्कल डेफिसिट से लेकर जितने भी टाइप्स के डेफिसिट होते हैं, बजट डेफिसिट हो या दूसरे डेफिसिट हो, प्राइमरी डेफिसिट हो सकता है, इनको लेकर सवाल आपसे पूछा जा सकता है। इनको लेकर एक तरीके से वर्ड्स डायरेक्टली पिक करते हैं। मैंने कई बार बताया कि इकोनॉमी के जो क्वेश्चन होते हैं फिल्म्स में डायरेक्टली पिक कर सकते हैं कि फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, तो ये एक वर्ड आपके सामने हो सकता है। फिस्कल डेफिसिट और बजट डेफिसिट, इन दो वर्ड्स के बीच में डिफरेंस क्या है वो आपको नीचे कमेंट करना है। इसके बाद लास्ट पेज जो है वो फॉरेन अफेयर वाला है। मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि टूरिज्म की वजह से जो लॉस हुआ है उसको लेकर एक रिपोर्ट है कि फोर ट्रिलियन डॉलर का पूरी दुनिया को नुकसान हुआ है। एक रिपोर्ट प्रेजेंट करेगी, जॉइंट रिपोर्ट है ये अंकटाड और यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा, United Nation World Trade Organisation tourist Organisation, और दूसरी है United Nation Conference on Trade and Development करके। इन्होंने बताया कि दो हज़ार बीस इक्कीस में इसकी वजह से लगभग फोर ट्रिलियन डॉलर का नुकसान पहुंचा है। और अगर आप देखेंगे 2020 और प्री कोविड लेवल तक पहुंचने के लिए 2023 और उसके बाद तक उम्मीद की जा रही है। और इसमें कई सारे सेक्टर्स में जिसमें बोला गया क्योंकि टूरिज्म जो है बड़े लेवल पर लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करता है, और कुछ कंट्री जैसे श्रीलंका होगी, मालदीव्स होगी, ये डिपेंडेबल है, मालदीव्स है, मॉरिशस है, ये टूरिज़्म पर बहुत ज़्यादा डिपेंड है। तो इन कंट्रीज़ की इकोनॉमी जो है पूरी तरीके से प्रभावित होती है अगर टूरिज़्म स्टार्ट नहीं होता तो। लोगों को बड़े लेवल पर रोज़गार प्रोवाइड करता है टूरिज़्म सेक्टर। इसके बाद लास्ट इन्फॉर्मेशन है, इसराइल चाहता है कि वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के साथ वाइडर टाई जो है बनाए जाए, जैसे यूएई और बहरीन के साथ अब्राहम अकॉर्ड जो सेटअप किया गया है या बनाया, एक तरीके से डिप्लोमेटिक रिलेशन को सेटअप स्टार्ट किया गया। इसराइल चाहता है कि भाई पूरी दुनिया के साथ वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के साथ जो है रिलेशन को, वेस्टर्न एशिया मतलब जो यहाँ पर मिडल ईस्ट की कंट्रीज़ है, ये वाली कंट्रीज़ के साथ अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करना। इनमें बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ इनके डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है, इसमें कुछ ही कंट्रीज जैसे यहाँ पर इजिप्ट हो गया, यूएई हो गया, बहरीन हो गया, ये अभी मेजर कंट्री जो अभी भी इनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन इनके नहीं है। तो इसको लेकर इसराइल चाहता है कि भाई इनके साथ वाइड रिलेशन जो है वो बनाए जाए। तो आज के the Hindu analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।